हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Kanchanshipra में। देखिए, मैंने एक क्वेश्चन लिखा है, अक्सर ये आपके Ssc के एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है, किसी भी एग्ज़ाम के लिहाज से अच्छा क्वेश्चन है। यदि P ratio Q equals to 3:4, ठीक है, या आप समझिए P अनुपात Q क्या है, 3:4 है तथा Q अनुपात R 8:9 है, तो P और R की वैल्यू पूछ रहा है आपसे। तो सबसे पहले लिख लीजिए P अनुपात Q, जो दे रखा है क्वेश्चन में, पहले उसको वैसे ही उतार लेते हैं, यही तो लिखा है तो इसको हम सही से लिख लेते हैं। Q अनुपात R कितना है हमारा, 8:9, ठीक है। तो अब अगर हम इसको सॉल्व करें तो कैसे हो जाएगा, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 3:4 मल्टीप्लाई 8:9। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, 4 2 जा 8 हो जाएगा, 3 3 जा 9 हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा, 2:3। क्या पूछा है आपसे, P अनुपात R कितना हो जाएगा, 2:3, इतना ही हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन कैसा लगा बताइए मुझे, और एक क्वेश्चन और करवा लेते हैं अनुपात का ही। चलिए देखिए, दूसरा क्वेश्चन लिखा है, यदि 2a equals to 3b तथा 4b equals to 5c हो तो, ठीक है, AC पूछ रहा है आपसे, A अनुपात C पूछ रहा है, बराबर है, ठीक है। अनुपात का ये क्वेश्चन और कर रहे हैं हम लोग। तो क्या लिखा हुआ है पहले हम लिख लें, 2a वो क्या बोल रहा है, वो 3b के बराबर है, यानी इसको हम कैसे लिख सकते हैं, a upon b equals to 3/2, ठीक। अब क्या बोल रहा है, 4b बराबर है 5c के, तो इसको हम b upon c equals to 5/4 लिख सकते हैं। इतनी बात आपको समझ में आ गई कि भैया 2a equals to 3b दे रखा है तो ab लिखेंगे तो 3/2 हो जाएगा, 4b equals to 5c लिखा है तो bc लिखेंगे तो 5/4 हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, क्या कैसे सॉल्व होगा, AC equals to A upon B multiply B upon C। अब ऐसे ही सेम वैल्यू पुट कर दीजिए, AC तो पूछा है उसने, इसलिए मैंने इसको ऐसे लिख दिया, तो यानी 3/2 है इसकी AB की value, multiply B upon C की वैल्यू क्या है, 5/4 है। अब ये नंबर कहीं से कट नहीं रहे हैं, देखिए 3 2 कुछ नहीं कट रहा है, तो इसकी आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, 3 5 जा जाएगा 15 और 2 4 जा जाएगा हमारा 8। बस इतना ही करना था और हमको आंसर मिल गया। दो क्वेश्चन कराए हैं मैंने आपके, ये ratio और proportion या अनुपात एवं समानुपात के। Ssc एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको समझ में आ रहा है तो बताइए, तो इस क्वेश्चन के सीरीज़ को आगे बढ़ा लेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, सर्च मारिए #Kanchanshipra। अगर आप जी के रिलेटेड कोई वीडियोस देख रहे हैं या किसी भी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप #AimWithShipra दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको रोज़ ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you.